तो चलिए आपको आ जाना अपने ब्राउज़र में, यहाँ पे आपको लिखना है OBS Studio, ये लिखना है और इसको डाउनलोड कर देना है। याद रखना है कि आपको सिर्फ जो है ना ये डाउनलोड ही नहीं करना है, इसकी मुकम्मल सेटिंग्स होती हैं, वो आपको सेटिंग्स करनी होती है। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा तो आप जो ना समझ आएंगे। आपको सिंपल, अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं तो आप विंडो डाउनलोड कर सकते हैं, अगर मैक यूज़र्स हैं तो आप मैक पे क्लिक कर सकते हैं, अगर लिनक्स तो लिनक्स। अभी हम विंडो पे कर रहे हैं, हम सिंपल विंडो पे क्लिक करेंगे और इसको जो ना सेव पे क्लिक करना है। तो हमारा ये सॉफ्टवेयर जो है डाउनलोड हो चुका है। अब हम इसको इंस्टॉल करें। आपको सिंपल इस पर डबल क्लिक करना है और यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो काइंडली इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस जो ना आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। आपको सिंपल जो यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करना है। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको करनी है। इस जो ना इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस लैपटॉप के ज़रिए आप ऑनलाइन स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर काफ़ी अच्छा है गेमर्स के लिए और हर कोई यूज़ कर सकता है जो कंटेंट क्रिएटर जो अपनी लैपटॉप की स्क्रीन को जो है ना रिकॉर्ड करना चाहता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे देख सकते हैं optimize for the streaming and recording for secondary and optimize for just for recording not streaming. ये डिपेंड करता है आप पे। अगर आप ऑनलाइन स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, अगर आप गेमर हैं तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ करना है। मैं सिर्फ जो ना अपनी लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहता हूँ तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। और यहाँ पे ये बता रहा है कि आपकी डिस्प्ले आप किस तरह से जो ना कितनी रेजोल्यूशन में जो रिकॉर्ड करना चाहते हैं। तो मैं जो मेरे लैपटॉप की रेजोल्यूशन है उस पर करना चाहता हूँ। यहाँ पे जो फ्रेम रेट है वो भी मैं जो ना 6 पे रखता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और सिंपल यहाँ पे आपको सिंपल जो ना अप्लाई सेटिंग पे क्लिक करना है। ये करने के बाद आपको आ जाना है यहाँ पे, आप देख सकते हैं सोर्सेज में, यहाँ पे आपको इस प्लस आइकन पे क्लिक करना है, ये डिस्प्ले कैप्चर, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑटोमेटिक रहने दीजिए। यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं ये अपनी जो फुल रेजोल्यूशन है मॉनिटर की ये, और आपको सिंपल इस ओके पे क्लिक करना है। ये हो गया। अब आपको जो है अपने माइक्रोफोन की सेटिंग करनी है कि आप कौन सा जो है माइक्रोफोन यूज़ करना चाहते हैं। आपको सिंपल अगेन प्लस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप आ सकते हैं अपना ऑडियो इनपुट कैप्चर, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है और इसको भी ऐड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं दो माइक्रोफोन है, एक मेरा लैपटॉप का है, एक दूसरा जो मेरा एक्सटर्नल माइक्रोफोन है जो मेरे हेडफोन में कनेक्टेड है। तो आपको सिंपल अपने जो एक्सटर्नल माइक्रोफोन है उस पर क्लिक करना है। मैं सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ।
ये हमारी सेटिंग हो चुकी है। अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपको सिंपल यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है। आपकी जो ना ये रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है इस तरह से। अगर आप रिकॉर्डिंग ऑफ करना चाहते हैं आपको स्टॉप पे क्लिक करना है। तो ये जो ना आपकी रिकॉर्डिंग सेव हो गई होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आएगी मोस्टली वीडियोस में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिकॉर्डिंग जो ना हमने अभी की थी एज ए जस्ट एग्जाम्पल के लिए, आपकी जो ना ये रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है।
करना है।
तो इस तरह से अपने लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर बेस्ट है यूट्यूबर्स के लिए, कंटेंट क्रिएटर के लिए और ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के लिए, सारी चीज़ों के लिए। चलिए मिलते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी।